राज्य मंत्री दानिश आजाद अंसारी साहब हमारे साथ हैं। दानिश साहब, आपसे एक चीज़ जानना चाहूँगा कि देखिए, पसमांदा मुस्लिम समाज की अगर हम बात करें तो आप देख रहे हैं कि सबसे ज़्यादा तवज्जो दी जा रही है, क्या इसके पीछे की एक वजह मान रहे हैं? और भी हैं, लेकिन आप आप ही लोगों को सबसे ज़्यादा।
देखिए, हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी और हमारे उत्तर प्रदेश के लोकप्रिय मुख्यमंत्री हैं आदरणीय श्री योगी आदित्यनाथ जी, जो इनका सपना है कि समाज के जो अंतिम पायदान पे खड़ा जो व्यक्ति है उसके भी उद्धार के लिए, उसके भी तरक्की और उन्नति के लिए हमारी सरकार को पूरी गंभीरता से काम करना चाहिए। और आप देखिए कि 2014 के बाद जब मोदी जी आए या 2017 के बाद जब माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी आए, जब उनके हाथ में सरकार की कमान आई तो उन्होंने सबका साथ सबका विकास का जो नारा दिया था उसको उन्होंने ग्राउंड लेवल पर चरितार्थ किया और उस नारे को आगे बढ़ाते हुए जो समाज के अंतिम पायदान पर खड़े हमारे लोग हैं उनके भी तरक्की के लिए हम पूरी तरीके से गंभीर हैं और हम सबको बराबर का वो अवसर देना चाहते हैं जिससे सभी लोग के तरक्की के रास्ते खुलें, सब कोई उन्नति की तरफ बढ़े। खासतौर पे अगर अल्पसंख्यक समाज के मुस्लिम वर्ग के लिए हमारे आदरणीय मोदी जी ने, हमारे योगी जी ने बहुत सारे ठोस काम किए हैं जिससे उनका विकास हो और इसी कार्यों को आगे बढ़ाते हुए मुस्लिम समाज का जो पासमानदा वर्ग है, जो कि पिछड़ा वर्ग माना जाता है, उनके भी जीवन में उद्धार करने के लिए, उनके जीवन में तरक्की लाने के लिए, उनको भी प्रगति के रास्ते पे आगे ले जाने के लिए आदरणीय मोदी जी ने और योगी जी ने पूरी गंभीरता से सारी योजनाओं का लाभ उन्हें दिया है। अगर आप देखेंगे तो अल्पसंख्यक को मिलने वाली योजनाएं हैं उनका लाभ तो मिलता ही है, इसके साथ साथ जो निःशुल्क राशन की योजना थी कोविड काल में, कि इस वैश्विक महामारी के दौरान भी जो परेशानी हमारे आम लोगों को उठानी पड़ रही थी, हमारे मोदी जी और योगी जी आगे आए, उन्होंने सबकी परेशानी को अपनी परेशानी समझा और जो निःशुल्क राशन वितरण का जो योजना थी उसका भी बड़ा और सीधा लाभ समाज के अंतिम पायदान में खड़े व्यक्ति को मिलने का, उनको देने का काम किया और इसका भी सीधा लाभ पासमानदा समाज के जो हमारे मुस्लिम भाई हैं उनको भी इसका लाभ मिला और उनको बिना भेदभाव के और बिना भ्रष्टाचार के पूरे उत्तर प्रदेश से कहीं से भी ऐसी कोई कंप्लेंट नहीं आई जहां किसी ने शिकायत की हो कि उन्हें किसी भी योजना का लाभ ना मिल पाया हो। हर योजना का लाभ बिना भेदभाव के, बिना भ्रष्टाचार के हम पहुंचाने में कामयाब हुए हैं और मुस्लिम वर्ग, अल्पसंख्यक समाज और मुस्लिम वर्ग में जो पासमानदा समाज है उनके विकास के लिए भी लगातार हमारी सरकार ठोस काम कर रही है।
अच्छा, अगर बात की जाए कि अगर आठ साल की बात कर लें, दो हज़ार चौदह से लेकर अब तक की बात कर लें, तो जो एक सर्वे निकल के आया, अगर संघ की बात कर लें तो एक प्रतिशत मुस्लिम समाज ने वोट दिया, तो क्या वजह रही कि बस ये एक प्रतिशत तक आंकड़ा सिमटा रहा?
नहीं नहीं, लगातार हर चुनाव में हमारे जो मुस्लिम हमारे अल्पसंख्यक मतदाता है, जो मुस्लिम मतदाता है, उनके अंदर हम अपने हमने अपने कार्यों से उनके अंदर एक विश्वास जगाया है, उनको अब हम पे भरोसा है। अगर आप देखिए जो उपचुनाव अभी हुआ है रिसेंटली रामपुर का और आजमगढ़ का, दोनों ही जगह अल्पसंख्यक बाहुल दोनों ही क्षेत्र हैं। रामपुर में 50 प्रतिशत से ज़्यादा मुस्लिम आबादी है, तो आजमगढ़ में भी मुस्लिम आबादी बहुत बड़ी प्रतिशत में है और दोनों ही जगह हमारी पार्टी ने जीत हासिल की है। इसका सीधा यह मतलब है कि अब समाज का सभी वर्ग, चाहे वो हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, हर वर्ग ने आगे बढ़ चढ़कर इस चुनाव में हिस्सा लिया। सबने हम पे विश्वास जताते हुए हमारी पार्टी को वोट दिया, हमें जीत का सहरा हमारे सर पे बंधा, उसका सीधा से आम जनमानस को जाता है। और ख़ास तौर पे अल्पसंख्यक समाज के जो हमारे मुस्लिम भाई हैं, जो पासमानदा भाई हैं, उन्होंने भी आगे आकर हम पे विश्वास जताया, हमें वोट देकर हमें अपनी सेवा करने का अवसर दिया।
2024 की अगर बात कर लूँ तो 2024 में आपको क्या लग रहा है, कितना अपने समाज को, चूंकि चाहे यूपी बोर्ड मदरसा चेयरमैन की उसकी बात कर लें, आपकी बात कर लें, आप भी पसमांदा समाज से आते हैं और भी कई लोग ऐसे हैं जिनको जिम्मेदारी दी गई है, तो आपको लग रहा है कि 2024 में और ज़्यादा आप लोग जुड़ेंगे? क्या मतलब आपको लगता है, आपके नज़रिए की बात?
देखिए, हमारी सरकार आदरणीय हमारे मोदी जी और योगी जी सबके विकास की बात करते हैं और समाज के हर वर्ग को नेतृत्व मिले इस विचार को वो बल देते हैं, इस विचार पे काम करते हैं। हमारी पार्टी भी इस विचार पे काम करती है कि समाज के सभी वर्गों को नेतृत्व का समान अवसर मिलना चाहिए। इसी तरीके से हमारे अल्पसंख्यक समाज के भी जिन जो नेतृत्व मिला उसमें सभी वर्ग के लोग, हमारे जो मुस्लिम समाज के सभी वर्ग के लोगों को भी मौका मिला कि उनको भी आ, सेवा का अवसर आदरणीय हमारे मोदी जी ने, हमारे संगठन ने, हमारे योगी जी ने दिया। और जिस तरीके से तमाम आप उत्तर प्रदेश में देखिए, चाहे मंत्रालय हो, चाहे निगम बोर्ड आयोग हो, हर जगह हर समाज के लोगों का प्रतिनिधित्व है। इसी तरीके से हम सब कोई मिलजुल के आगे बढ़ेंगे, समाज को आगे ले जाएंगे। और ख़ास तौर पे हमारे समाज में जो पिछड़ा वर्ग माना जाता है, पसमानदा समाज, उसके उत्थान के लिए पूरी गंभीरता से हमारी सरकार आदरणीय मोदी जी, योगी जी काम कर रहे हैं और हमारे सभी जो योजनाएं हैं उसका सीधा लाभ उन्हें मिल रहा है। आज आप देखिए मदरसों का जो आधुनिकीकरण हो रहा है, मदरसों के आधुनिकीकरण से सीधा लाभ मुस्लिम समाज को और पसमानदा समाज को मिल रहा है। इसी तरीके से स्कॉलरशिप स्कीम्स हो, चाहे अल्पसंख्यक बहुल क्षेत्रों का इंफ्रा डेवलपमेंट का काम हो, चाहे जो शुद्ध पेयजल योजना है उसको भी बढ़ावा देने का काम हो, हर जगह हमने ईमानदारी से हर योजना के लिए काम किया है। हर योजना का सीधा लाभ सभी को मिल रहा है और इसी वो, यही वो कारण है जिससे सबका विश्वास हमारे पार्टी के प्रति, हमारे मोदी जी के प्रति, योगी जी के प्रति बढ़ रहा है।
अच्छा, आखिरी सवाल मेरा ये है, नेताजी के गुरु कहे जाते हैं उदय प्रताप जी, उन्होंने उदयपुर की घटना की निंदा तो करी है, लेकिन उनका ये कहना है कि क्रिया की प्रतिक्रिया है, क्या कहेंगे?
देखिए, उदयपुर की घटना एक दुखद घटना है। हमारे समाज में हिंसा की कहीं कोई जगह नहीं है। आज ये वो युग है, ये ये वो वक्त है जब हमारा देश और प्रदेश तरक्की के रास्ते पे तेजी से आगे बढ़ रहा है और हम सब मिलजुल के भाईचारे से अपने कर्तव्यों का निर्वहन करते हुए समाज में जो एकता है, समाज की जो अखंडता है, समाज का जो भाईचारा है, इसको बनाए रखने में हम सब अपनी सहभागिता करें और हिंसा की कहीं से कोई हमारे समाज में जगह नहीं है। जो भी व्यक्ति ऐसा करता है निश्चित तौर में समाज में उसके लिए कोई जगह नहीं है और उसके ऊपर सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई होनी ही चाहिए।
उनके बयान को किस नजर से देख रहे हैं? वो क्रिया की प्रतिक्रिया बता रहे हैं उदयपुर।
देखिए, मेरा अपना विचार है, मेरे अपने विचार से समाज में सबको समान रूप से रहने का पूर्ण अधिकार है और ये हम सबकी जिम्मेदारी है। सरकार के साथ साथ हम आम जनमानस की भी जिम्मेदारी है कि जो समाज की भाईचारा है, जो समाज की शांति व्यवस्था है, जो समाज का कानून व्यवस्था है, उसको मेंटेन करने में हम सब ईमानदारी से अपना सहयोग करें।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखिए, राज्य मंत्री दानिश आजाद अंसारी साहब हमारे साथ हैं, सीधा कह रहे हैं कि हिंसा के लिए देश में कोई जगह नहीं है और पसमांदा समाज की जिस तरीके से उन्होंने कहा कि सबसे ज़्यादा तवज्जो दी जा रही है, तो उनका कहना है कि बहुत तेज़ी से समाज के लोग बीजेपी के साथ जुड़ रहे हैं और रामपुर और आजमगढ़ के जो चुनावी नतीजे हैं वो उसका जीता जागता सबूत है। और रही बात 2024 की, तो 2024 में कह रहे हैं कि और ज़्यादा जो अल्पसंख्यक समाज की बात हो या मुस्लिम समाज की बात हो, वो तेजी से बीजेपी के साथ जुड़ेगा। वीडियो जर्नलिस्ट राजेश शर्मा के साथ सनुज शर्मा, ABP Ganga, मेरठ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।